जय गुरुदेव। सच्चे साधक के लिए एक अंतरंग वार्ता के अगले सत्र में मैं Swami Vaishampayan Art of Living Foundation से आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का ज्ञान पत्र पढ़ लेंगे, फिर उस पर चर्चा भी होगी। यह ज्ञान पत्र 15 फरवरी 2002 बेंगलोर आश्रम भारत में दिया गया। शीर्षक है मजाक और अपमान। हंसी मजाक एक सुरक्षा कवच है जो तुम्हें अपमान से बचाता है। यदि तुम विनोद प्रिय हो तो तुम्हारा अपमान नहीं हो सकता, और यदि तुम अपने को अपमानित होने की अनुमति नहीं देते तब तो तुम अजेय हो जाते हो। हास्य सभी को एक साथ जोड़ता है, जबकि अपमान अलग-अलग खंडित कर देता है। अपमान और तिरस्कार से टूटे हुए समाज के लिए हास्य एक ताजा हवा के झोंके के समान है। निपुणता से किया गया हास्य तुम्हें भय और चिंता से मुक्त करता है। हंसी मजाक के साथ-साथ दूसरे का ध्यान भी रखना चाहिए और उनके लिए संवेदनशील होना चाहिए। बिना ध्यान रखे या बिना संवेदनशील हुए किया गया कोरा मजाक प्राय उन लोगों को रुष्ट कर देता है जो तुम्हारे पास समस्या लेकर आते हैं। हास्य हमारे उत्साह को बनाए रखता है, पर ज्यादा मजाक मुंह में एक बुरा स्वाद छोड़ सकता है। बगैर ज्ञान के सिर्फ हास्य छिछला है। ज्ञान सहित हास्य से उत्सव जैसा वातावरण उत्पन्न होता है। संवेदनशीलता के बिना हास्य तीखा व्यंग होता है और वह समस्याओं को लेकर पलटकर तुम्हारे ही ऊपर पड़ता है। ज्ञानी हास्य का उपयोग ज्ञान पैदा करने के लिए और परिस्थितियों को हल्का करने के लिए करते हैं। बुद्धिमान व्यक्ति हास्य का प्रयोग अपमान के विरुद्ध एक ढाल के रूप में करते हैं। निष्ठुर व्यक्ति हास्य का प्रयोग दूसरे का तिरस्कार करने के लिए एक तलवार की तरह करते हैं। गैर जिम्मेदार व्यक्ति हास्य का उपयोग जिम्मेदारी से बचने के लिए करते हैं। मूर्ख हास्य को बहुत गंभीरता से लेते हैं। हास्यपूर्ण होने का प्रयास करना व्यर्थ है। प्रश्न, कुशल हास्य करने की कला कैसे पैदा कर सकते हैं? श्री श्री, हास्य केवल शब्दों का खेल नहीं है, वह तुम्हारे हल्के अस्तित्व का द्योतक है। हास्य की कुशलता ऐसे ही बेहतर होती है। हास्य की कुशलता सौंदर्यपूर्ण और स्नेहपूर्ण व्यवहार से उत्पन्न होती है।
चुटकुले रट रट कर दोहराने से नहीं होती। जीवन को अधिक गंभीरता से मत लो, क्योंकि तुम वैसे भी इसमें से जीवित बाहर नहीं आ सकते। सभी के साथ अपनत्व का भाव उनके प्रति भी जो तुम्हारे प्रति मित्रवत नहीं है। योग और ध्यान का अभ्यास, ईश्वर और कर्म के नियम पर अटूट विश्वास, जो ज्ञान में रहते हैं और हास्य कर है उनके साथ रहना और विदूषक बनने की तत्परता। मजाक और अपमान बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। मजाक को हम बहुत अच्छी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं अपमान से बचने के लिए। आपने देखो ना, अगर किसी ने आपको अपमानित भी किया तो अगर उसी के साथ आपने कुछ वहां पर उस सिचुएशन में मजाक क्रिएट कर दिया तो वो अपमान अपमान लगेगा ही नहीं, मजाक बन जाएगा। तो उसको आप ट्विस्ट कर सकते हो, कहने का उद्देश्य। तो बहुत ही सुंदर ये मजाक। हाँ, लेकिन मजाक ना थोड़ा सेंसिटिविटी के साथ होना चाहिए। मजाक नहीं है किसी के जीवन में तो उसका जीवन तो बहुत ही बोर है। लेकिन मजाक होना, अगर ज्ञान के बगैर मजाक है ना, तो फिर वो थोड़ा ऊपरी स्तर पे शैलो रहता है, वो छिछला रहता है। बहुत सुंदर इसमें गुरुदेव हमें बता रहे हैं मजाक और अपमान के बारे में। हंसी मजाक एक सुरक्षा कवच है जो तुम्हें अपमान से बचाता है। हंसी में उड़ा देना, मजाक में उड़ा देना, फिर वह अपमान अपमान ही नहीं रहता। तो हंसी मजाक क्या एक सुरक्षा कवच की तरह तुम्हारे लिए काम करता है। यदि तुम विनोद प्रिय हो तो तुम्हारा अपमान नहीं हो सकता, और यदि तुम अपने को अपमानित होने की अनुमति नहीं देते तब तो तुम अजेय हो जाते हो। कोई तुम्हें अपमानित करे इसकी तुम्हें अनुमति अगर तुम नहीं देते हो इसकी, और तुम मजाक प्रिय हो, विनोद प्रिय हो, तो तुम्हारा कोई अपमान नहीं कर सकता। तो अल्टीमेटली तो तुम अजेय हो गए, विक्टोरियस हो गए, तुम्हें कोई हरा नहीं सकता। हास्य सभी को एक साथ जोड़ता है, जबकि अपमान अलग-अलग खंडित कर देता है। ये तो है, अगर अपमान किसी का करते हो तो वो तो अलग ही हो जाएगा, लेकिन हास्य करते हो तो तुम्हारे साथ सारे कोई जुड़ जाएंगे। अपमान और तिरस्कार से टूटे हुए समाज के लिए हास्य एक ताजा हवा के झोंके के समान है। हास्य एक ताजे हवे के झोंके के समान है। वह जो बिखरा हुआ समाज है उसको जोड़ने में बहुत कारगर साबित होता है। निपुणता से किया गया हास्य तुम्हें भय चिंता से भी मुक्त करता है। निपुणता के साथ अगर कोई हंसी मजाक करता है तो तुम्हें भय और चिंता, देखो ना, आ, कोई जोक क्रैक होता है, कितने भी आप चिंतित हो तो एक माहौल बदल जाता है, भय से दूर जाते हैं, चिंता से उस पल के लिए तो दूर ही जाते हैं। तो हास्य एक बहुत बड़ा काम करता है। हँसी मजाक के साथ साथ दूसरे का ध्यान भी रखना चाहिए और उसके लिए संवेदनशील होना चाहिए। ये तो मैं कह ही रहा था कि अगर संवेदनशीलता नहीं है तुम्हारे पास तो वो हँसी कभी गड़बड़ भी कर सकती है, वो मजाक, वह विनोद कभी दिक्कत भी पैदा कर सकता है। बिना ध्यान रखे या बिना संवेदनशील किया हुआ कोरा मजाक उन लोगों को रुष्ट कर देता है जो तुम्हारे पास समस्या लेकर आते हैं। जो लोग तुम्हारे पास समस्या लेकर आते हैं और बिना संवेदनशील हुए अगर तुम कुछ जोक क्रैक करते हो, मजाक करते हो, तो तो फिर वो रुष्ट हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं। <clears throat> हास्य हमारे उत्साह को बनाए रखता है, पर ज्यादा मजाक मुंह में एक बुरा स्वाद छोड़ सकता है। हास्य नो डाउट उत्साह को मेंटेन रखता है, अच्छा लगता है, एंथुसियास्टिक फील करते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा हास्य फिर वो कहते हैं ना, एक कड़वाहट छोड़ जाता है। इतना भी नहीं होना चाहिए, उसका एक संतुलन होना चाहिए। बगैर ज्ञान के हास्य सिर्फ छिछला है। अगर ज्ञान नहीं है बगैर ज्ञान के तो फिर वो छिछला है। ज्ञान सहित हास्य से उत्सव जैसा वातावरण उत्पन्न होता है। ज्ञान अगर है और फिर हास्य, तो फिर तो वो सेलिब्रेशन हो जाता है, उत्सव जैसा। गुरुजी के साथ हम अनुभव करते हैं ना, ये गुरुदेव के सत्संग में गुरुदेव कितना वो लाइट मोमेंट को कर देते हैं। कोई मजाक बताकर, कोई विनोद बताकर या कोई प्रसंगानिष्ठ कुछ बात कर कर वह कितने वातावरण को, और सेलिब्रेशन ही होता है उनके यहाँ, हँसी मजाक के साथ एक सेलिब्रेशन, ज्ञान के साथ किया हुआ हास्य उत्सव बन जाता है। संवेदन, संवेदनशीलता के बिना हास्य तीखा व्यंग होता है और वह समस्याओं को पलटकर तुम्हारे ऊपर ही पड़ता है। व्यंग मत करो, संवेदनशीलता के बगैर मत करो, वरना फिर वो तुम्हारे ऊपर ही उल्टा पड़ सकता है, ये कह रहे गुरुजी। ज्ञानी हास्य का उपयोग ज्ञान पैदा करने के लिए और परिस्थितियों को हल्का करने के लिए, ये मैंने अभी बताया, गुरुदेव के साथ हम जब रहते हैं तो ऐसे ही होता है, हँसी मजाक से वह वातावरण को बहुत लाइट कर देते हैं। बुद्धिमान व्यक्ति हास्य का प्रयोग अपमान के विरुद्ध ढाल के रूप में करता है। यस, अगर तुम सही में बुद्धिमान हो तो तुम्हारे, तुम्हें कोई अपमानित नहीं कर सकता, क्योंकि तुम एकदम स्किलफुली उस अपमान को हास्य में बदल दोगे और वो तुम्हारे ढाल के जैसे काम करेगा। निष्ठुर व्यक्ति हास्य का प्रयोग दूसरों को तिरस्कार करने के लिए तलवार की तरह, निष्ठुर व्यक्ति होता है वो दूसरों को पोक करने के लिए तलवार से वो हर्ट, तलवार से तो क्या जख्म ही हो सकता है, तो निष्ठुर व्यक्ति हास्य का इस्तेमाल करता है दूसरों को हर्ट हो जाए ऐसे।
गैर जिम्मेदार व्यक्ति हास्य का उपयोग जिम्मेदारी से बचने के लिए करता है। जो गैर जिम्मेदार है वो तो वो जिम्मेदारियों से कैसे भाग सकते हैं, उस चक्कर में हास्य का इस्तेमाल करता है। मूर्ख व्यक्ति बहुत गंभीरता से लेता है। मूर्ख व्यक्ति हास्य को बहुत गंभीरता से, हास्य पूर्ण होने का प्रयास करना व्यर्थ है। विनोदी बनने की चेष्टा मत करना, वह स्वभाववत, वो हल्का फुल्कापन आना चाहिए। वो आगे गुरुजी बताते भी है, उसको आर्टिफिशियली वो, वो करने की जरूरत नहीं है कि अरे मैं बहुत ही विनोद प्रिय हूं, मजाकिया हूं, वो करने की जरूरत नहीं है। प्रयास मत करो। प्रश्न, कुशल हास्य करने की कला कैसे पैदा कर सकते हैं? श्री श्री, हास्य केवल शब्दों का खेल नहीं, वह हल्के अस्तित्व का द्योतक है। हास्य की कुशलता ऐसे बेहतर होती है जैसे नीचे बताया। वह तुम्हारा, तुम्हारा फ्लेवर है, वो, वो तुम्हारा हल्कापन तुम्हारे आसपास वो आते ही महसूस होगा। उसके लिए स्पेशल कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। और वो हल्कापन कैसे रहेगा वो आगे बताते हैं। हास्य की कुशलता सौंदर्यपूर्ण और स्नेहपूर्ण व्यवहार से उत्पन्न होती है। जब तुम्हारा व्यवहार एक स्नेहपूर्ण, प्रेम भरा, सौंदर्यपूर्ण एक <clears throat> वैसा रहेगा, तभी वह वातावरण बन जाएगा, वहां पे हास्य और लाइटनेस आ जाएगा। वह चुटकुलों को दोहराने से नहीं होगा। रट्टे मार के चुटकुलों को दोहराने से वह वातावरण नहीं से नहीं बनेगा। तुम्हारा फ्लेवर है वो, तुम्हारे वजह से वो हल्कापन आने वाला है। जीवित जीवन को अधिक गंभीरता से मत लो, क्योंकि तुम वैसे भी इसमें से <laughs> जीवित बाहर नहीं आ सकते। तुम जीवन को इतना गंभीरता से मत लो, क्योंकि आज तक इस जीवन से कोई भी जीवित बाहर नहीं आ पाया। इसका अंत तो मृत्यु ही है। इसलिए कह रहे कि इतना गंभीरता से, इतना सीरियसली मत लो जीवन को। योग और ध्यान का अभ्यास करके, ये इंपॉर्टेंट है। योग और ध्यान का अभ्यास करते हो ना तो तुम बड़ा ट्यूनिंग में रहते हो और एक भीतर से तुम्हें उत्साह, प्रेम की अनुभूति होती रहती है। तुम्हारे चारों ओर भी वही वातावरण बनता है, हल्का फुल्का वातावरण, तो वहां पे हास्य विनोद सहज है, आर्टिफिशियली नहीं लाने पड़ते। सभी के साथ अपनत्व का भाव उनके प्रति भी जो तुम्हारे मित्रवत नहीं है। अच्छा, सबके प्रति जब अपनत्व का भाव आने लगेगा, वो योग ध्यान से भी होगा, आप देखोगे फिर ना आपको किसी के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं रहता, आप सबके लिए एक्सेप्टेंस आ जाता है। हाँ, वो एक अच्छा भाव बनने लगता है, जिनके साथ मित्रवत नहीं है उनके साथ भी। ईश्वर और कर्म के नियम पर अटूट विश्वास, हाँ, ईश्वर पे और कर्म पे अटूट विश्वास है तभी भी ये वातावरण होता है। जो ज्ञान में रहते हैं और हास्यकर है उनके साथ रहना, जो ज्ञान में रहते हैं, जो जिनके पास वो है ना, अदा है ना, उनके साथ रहने से भी आपके आसपास भी वह वातावरण बनता है। विदूषक बनने की तत्परता, स्पॉन्टेनिटी। विदूषक का क्या, वो स्पॉन्टेनियस होता है, वो उसको इतना हाजिर जवाबी या ऐसे होता है ना, वह समय प्रेजेंट में रहता है, है ना। तो वैसे बनने से भी आपके आसपास वह भाव आ सकता है, वह कुशलता आ सकती है। बहुत ही बढ़िया। तो हंसी मजाक जरूर करना, लेकिन संवेदनशीलता के साथ करना। आपके हंसी मजाक की वजह से किसी को रुष्ट ना होना पड़े, किसी को दुखी ना होना पड़े, इतना ख्याल रखना। बहुत ही सुंदर ज्ञान पत्र, इसको जरूर जीवन में उतारने की चेष्टा करना। इससे जुड़े हुए कोई भी प्रश्न आपके मन में उठते हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, वहां पर हम उन प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। फिर आज तो यहीं पर रुकते हैं, कल दोबारा मुलाकात होगी इसी जगह इसी समय किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए शुभ रात्रि, जय गुरुदेव।